दोस्तों एक start-up शुरू करने के लिए लगती है कड़ी मेहनत, कई resources और एक बड़ी problem का एक brilliant solution worldwide हर साल करीब 1.5 billion लोग footwear ना पहनने के कारण कई जानलिवा बिमारियों का शिकार बन जाते हैं इन में से majority of people rural areas से belong करते हैं और अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में majority of farmers अपनी fields में नंगे पहुंचाते हैं और 21st century का chemically fertilized soil human feet के लिए हानिका रख साबित हो सकता है और इसी बड़ी problem का solution निकाला है तीन NID graduates और आज इस podcast में हम आपके सामने लेकर आए हैं इन ही तीन entrepreneurs की inspiring story तो podcast को एंग तक जरूर सुनिये और सीखिए how to build a brand from zero, how to execute your plans and how to bring your ideas into reality और guys video को like, comment और share करना मत भूलना and do subscribe to our channel for more such content hope you guys enjoy the podcast first of all thank you so much Vidya sir and Sinto sir for joining in जो audience नहीं जानती हैं उनको मैं बता दूं के they both own a startup named Earthen Tunes वो shoes बनाते हैं farmers के लिए ताकि जो farmers को inconvenience होती है जैसे की fields में जाना बिना shoes के कई भारी snakes आजाते हैं कुछ भी issues farmers के लिए ये work करते हैं नहीं रिसेंटली अपना एक शू लाँच किया है और इनका motive जो है में farmers की problems को solve करना है in the future as well these are there are three guys Vidya, Santosh and Nakul but Nakul सरा जोइन ने कर पाए we deeply regret it but we'll have a great time so आप कुछ कहना चाहोगे first of all thank you for inviting us to this podcast हमारा always यह है कि हमें जो कुछ हम थोड़ा बहुत knowledge जो हम लोग gain करते हैं we always love to share it with people ताकि जैसे हम लोग discuss कर रहे पहले कि थोड़ा बहुत inspiration मिले और लोग अपने देश के लिए टाम करें अपने इस टार्ट आप के बारे में मैंने एक थोड़ा सा एक audience को एक clue दे दिया विज्या सर कुछ बताईए अपने स्टार्ट आप के बारे में कैसे शुरू हुआ क्या जर्नी थी क्या इडियास थे कैसे जर्नी कैसी रही अपना जो फार्मिंग का जो साइकल रहता है जहां पे अनाज बोने से लेके कस्टमर को आनाज मिलने तक इसमें जो फूरी चैन रहते हैं उन फूरी चैन को हमने स्टड़ी किया और देखा कि कहां कहां पे क्या का इशीज वगर आते हैं अन विदिन जर्नी भी गाट वरी यू लाइक हम बोलते की हम बहुत डेवलफ हो गया यह हो गया बर तुम गाव में चाहोगे चोड़ी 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 प्रॉब्लम के लिए भी लोगों को यू लोगों को यू स्ट्रगल करना पड़ता है वेरी स्माल इश्यूस्यूस और यूसरो देंड़ गविज थे लुष्य लिए नौस्पमस तूरू अ में लगा की हम सही नीड को अध्रिस कररें यहाँ पी सौ अध्यो थे एंड़ बवर जर्नी विगूट लॉट लॉट अश्यूस और उनको हमने क्या की हम युसको इक डिफेंट केट ग्रैज में क्य कि इसको नारवान कर सकते हैं So we got a lot of ideas we got still 20 to 25 ideas and then we again narrow down when I say narrow down it means कोई problem की जड़ तक जाओ जिससे related बाकी जड़े उगी है So that you main problem को आप खल करोगे तो बाकी आपने आप you know solve हो जाएगे likewise So at the end we got some five topics as such जहां पे वो लेके हम different different जगा पे पिज़ अगरा भी करते थे But then we started की okay we'll just start with something which is tangible जो की in front of us results दे दे और ताइम की हिसाब से भी थोड़ा relevant क्योंकि बाकी की थे वो बहुत अदो पिजनरी थे as a first project there will be too much time consuming and you know to prove ourselves so we started something with the footwear but actually footwear as it seems simple it's not simple था नहीं and you know जैसे हम बात करेंगे आपको उसके बार में और चीदे पता चलेगी तो sir मैं पूछना चाहूँगा footwear आप आपने select करा you start thought of footwear मनाएंगे farmers के लिए आपने कहा कि आपने 20 to 25 problems shortlist कर ली मैं आपसे पूछना चाहूँगा footwear के पीछे ऐसी का problem थी जो आपको था कि यह address होनी चाहिए चाहिए the main soul of the problem जिसको आप target करके आपने सोचा कि footwear को हम priority देते हैं short so हमें जब हम लोग generally आप अगर देखा जाओगे आप जब farmer के बारे में बात करते हैं या farmer के problems में बारे में बात करते हैं it is always related to farming उनके produce कैसे बढ़ा है उनके let us say उनके middleman को कैसे हटा है right cold storage all this वो सब true है but यह कभी किसी ने पूछा नहीं कि खिसान कैसे जी रहा है these are very two very important points it is for example let us say if we take similar things in like a school student right लोग बात करेंगे school student के problem they'll talk about the school they'll talk about education system they'll talk about that this but no one really ask student क्या है उसके bag में problem से क्या उसके footwear में problem से क्या यह similar ही है आप एक तरीके से दिखा जाए तो like Vidyadar keeps saying it all the time right shoes है office goers के लिए shoes है school वालो के लिए but क्यों किसी नहीं तो when we spoke to people हमें यह पता चला कि बहुत लोगे से romantic notion में रहते हैं कि barefoot चलोगे तो आपके feet के लिए बहुत अच्छा है you are in touch with mother earth ठीक है यह villagers नहीं बोलते हैं यह यह जो urban वाल है ना यह लोग बोलते हैं वो truth नहीं है actually right now the situation is the soil condition is not great and जब अप चलते हो forget all that weather farmer mother earth if you go and actually try walking barefoot it is not comfortable okay तो बस यह question we wanted to answer this question कि why are people walking barefoot in rural India see we are in the 21st century right we are planning to go to mars this should be a simple solution to solve simple problem to solve there are so many brands हम लोग ऐसा नहीं कि we are the first footwear brand who has entered the market so after lot of research the one we actually understood is no one has actually even thought about it no one has ever thought farmers को कुछ footwear बन सकती है क्या So you thought of the idea आपने पहले shortlist कर ली इतनी सारी problems आपने आइडिया सोचा आपने एक चीज़ को prioritize करने को सोचा उसके बाद से आपकी journey करनी थोड़ी हम कहते हैं शुरू हो बट एक कहते हैं कि start-up की journey को शुरू होने में बहुत हिम्मत लगती है बहुत सी investment लगती है बहुत सा capital लगता है बहुत से challenges face करने पड़ते हैं और उनमें से ही एक challenge सबसे बड़ा होता है बड़ा मतलब के बहुत बड़ा रोल होगा बहुत दिक्कत आती होगी कैसे start करा उसो कैसे tackle करा शुर तो जैसे आपने बुलाया prior to starting out हम तीनों we were working in various jobs तो काफी challenges थे एक mainly social stigma बहुत रहती है when you want to start something on your own and especially when you say it is something for rural people are not really comfortable in India I don't know why we only realized that once we started it actually there is a saying in Marathi which says Shivaji should be born but he should be born in my neighbor's home not in my home right so we realize it's a similar problem here everyone wants to do something for the nation but it shouldn't be there people whom they know yes social stigma finances yes there was issue but we were always supported by our family members and friends our three parents question our motive our family members always been supportive for example my uncle initially even provided us the office space and the vehicle in which we actually carried out the research for a year right and all this happened free of cost which you can't put really value on right but looking back these are like very critical things which were required second thing we have to actually mention IIT obviously IIT gave us that big fund amount which actually when things start getting serious right but when you have others money which you are spending you become even more proactive even more careful and use it even more judiciously so you have got an idea you have got an idea you have got an idea you have got a problem address a solution where did the name came from earthen dunes this is a very pivot start up first name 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 पर तकन या वो लिगल फ्रेमवक के साब से काम नहीं कर रहे तें, you know, the C.A.S. or the C.A.S. would say, you know, you can't name your company like this. So, once we spent a lot of time, and then we realized that we are not getting it, we will bounce off this idea, that we share with our family members. So, we have talked to our parents, friends. So, incidentally, my mother, she is quite good with this stuff, because she's done, she's actually a PhD in Telugu, so she is very adept at synonyms and such thing so she suggested you know why not you you you're doing something which is in relation with mother earth and you want to do something which is relevant to people of india so why don't you name something which is like music of the earth or something like that that was the idea she had given so we arrived at earth and tunes so vidya sir and santo sir you both told me that you know that you have to do automobile engineering from NID and you have to meet your friends and you have to meet your friends and you have to ask me that automobile engineering this is a very good stream if you see a lot of people stream me I'm going to ask you a lot of engineers who say that you are automobile in the sector good so you have to go out there I can see that you can see exposure to the power of the stream change and you thought about automobile and you just get here and there are some new friends who have to get here and you just get into college and you just have to think about a startup to get into it so Vidya sir तो वहां पे प्राइमेरी नोशन यही था कि हम पोस्ट ग्याज़एशन की स्पेशिविक फिल्ड में करते हैं सब्सक्राइब करेंगे तो उसमें मजा ही आएगा तुम्हें मजा भी आएगा तुम्हें अच्छी इंकम भी मिलेगी सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पे को सब्सक्राइब के लिए मोस्ली इंडिस्टी इंडिस्टर में तुम्हें बहुत जारा ऐसे माइंड ओपनिंग थौट्स रहते हैं यहां पे सिर्फाने के लिए मोस्ली इंडिस्टी एक्सपर्स आते हैं और तो यहां पे सिस्टम डिजाइन हैं जहां पे design thinking है यह courses ऐसे हैं ना जो जब आपके जब आपको courses start करोगे आपको लगेगा कि यह क्यों ही relevant है मैं क्यों ही कर रहा हूँ बट जैसे-जैसे courses complete होने जाते हैं आपका answer आप खुदी ढूंड लेते हो कि वह क्यों relevant है इस लगे कि जब तक आपको resistance नहीं मिलता ना कब तक आप समझ नहीं पाते हो चीज़ अभी जैसे संदोश ने बोला कि urban लोगों का यह beautiful notion है कि mother earth, mitti, कितना मज़ा आएगा वगेरा बट जो लोग अपनी पूरी जिंदगी उसके साथ है they only know कि उसकी another side क्या है उसकी dark side क्या है जो कि उनको हमेशा यह करनी पड़ते है जूजनी पड़ते है so likewise मतलब यह धीरे-धीरे developed होती गई यह वाली जो thought है यह धीरे-धीरे developed होती गई अब एंड में हमें ऐसे लगा कि सारे लोग आटोमेटिव कर रहे है यह नेट तो पहली इसकर हो चुकी है पहले का खोज तो अपकी लग चुकी है और कितने सारे आटोमेटिव आये है और आते ही रहेंगे there is no end it's a fair just like a fashion industry every year you will start something new something new but you have to see कि जो needs address नहीं हुए है उनको हम कैसे address कर सकते है उन लोग उनको कैसे tap कर सकते है जैसे संतोष ने पहले भी रेफरेंट दियाते कि we are in a 21st century we are trying to talk about कि मार्स में जाना ये करना है वो करना है भाई लोग तुम अपना अपना गाव देखो गावा के लोग क्या कर रहे है कैसे जीरे then you think about it क्योंकि हम जब जा रहे तो सब साथ में जाए कोई बस जो प्रिविलेज है जिनको अच्छे एजुकेशन मिल पाई because of family background because of money and everything not everybody gets it so you have to empathize with them you have to feel their pain and agony and you know get it to that level जहां पे सब लोग आगे बढ़ पाई so that was very like जो हम पर्सिस्टें रहे क्योंकि ये ऐसा नहीं कि कि कल हमने start-up शुरू किया और आजा में success मिली it's a long journey it's not just financial hurdles but a lot of emotional hurdles but ये commitment हमारी हमारे साथ थी तो हम खुद को तो नहीं जोटा कर सकते and that is why हम अब तक इस रहा तक मतलब हमने अभी production शुरू किया है sale शुरू किया है and we are getting very nice and positive response from the people and that is all because of this thought only otherwise there are a lot of start-up they start with something which is very novel and all but then they disappear हमें देखो कि कापी सारे start-up कापी सारे awards मेलेंगे but now they are nowhere it's because they are fooling themselves some might start with just because of money some will start कि हां मुझे नीड़ाइस करने but he will not think about कि हाँ कि आपी सुस्टेनेबर or something like that so we were thankful कि NID ने हमें वो प्लाटफर्म दे दिया जहां पे हम very highly educated लोग industry people उन लोगों का हमें guidance मिला and after that of course IIT Hyderabad जहां पे sorry IIT चैने रेसरच पार जहां पे हमें incubation मिला वहां पे हमें उन लोगों ने बताया कि industry में कैसी चीज़े चलती है and how you have to take that thing also into your account what an answer what an answer what an answer it was ये story सुनना ही ये ही मेरा एक main motive था कि मैं audience को एक पहुंचा पाऊं कि एक startup को build करने के लिए एक सोच चाहिए एक ऐसी सोच के कुछ एक ऐसी problem को solve करना जो हमारी human life को improve कर सके आस पास की लोगों को इसके पीछे कोई selfish motive नहीं बलकि एक motive होना चाहिए humanity को serve करना बहुत बढ़िया मेरे को बहुत मज़ा आया आपका आँचा सुनके बहुत अच्छी सोच है एक चीज ज़रूर बूचूँगा एक startup शुरू करने के लिए चलो आपने nation को serve करने का सोच लिया parents ने support कर दिया किसी भी company को शुरू करने के लिए capital चाहिए capital कैसे raise करा आपने संतोष पताईए कुछ capital कैसे raise किया जाए अगर कोई सोच रहे कि वो startup खोलना जाता है vision है चाहता है serve करे पर capital कैसे raise करे तो इनिशली हमने खुद के पॉकेट से हमने कमिट किया close to 3 lakhs जो हमने आर एंडी ट्रैवलिंग यह सब में किया है इसके बाद हमने वी न्यूं की startup ecosystem काफी supportive है वी government बहुत रिफॉर्म्स पुश कर रही है and हर जगह पर देखोंगे तो buzzword तो बहुत है startup को लेके तो जब हमें approximate idea आगया था मारा startup क्या है and what we are looking at we started applying to various incubators जो लोग जानते नहीं incubator is actually a place where a startup can get financial support and mentorship and guidance to take their idea from just you know a concept stage to something which is commercially viable इसके लिए incubators काफी है top incubators देश में mainly they are generally linked with a premium institute जैसे IITs, IAMs, NIDs such things तो हमने हर incubator पे जहां पे rural oriented काम कर रहे है हर जगह पे apply किया और हमें luckily response मिला IIT Madras से IIT Madras इस मामले में unique है कि उनका एक wing है Rural Technology Business Incubator उसका नाम RTBI है जो कि विच सपोर्ट स्टार्ट अप्स इसे बहुत काम है इंडिया में तो हमने वहां पे जॉइन किया बट हमें directly incubation नहीं मिलाता वहां पे क्योंकि जैसे मैंने बताया बहुत लोग को apprehension से हमारे ideas से कि इवरिवन आसके वाइविल फार्म वेर फूट वेर वनी इस नॉट वेरिंग से लॉंग ताम तो हमें प्रू करना था कि यह एक्शली वायबल है तो आयटी ने हमें एक्शली तीन महीने का प्री इंक्यूबेशन ओफर किया था जहां पर विए टू प्रूव आरसल्स हमने उस टाइम पर वी मेड एरॉंट थर्टी शूज और हमने वह बेच के दिखायते हैं गाव में इसानों एक ने लीट सकते अलगने के लिए एक लांख लेट है चेल अर फूर्ट सकते हैं अगर पच्याजी कई है अगरे यही अंए और आटी डले जुत ब्हु कर्ण फात है sma का वेजिए की कर ब्रीकाश को पता लग पाएए आपको स्पोर्ट करने के लिए एक नेशन तयार है आपना आइडिया तो लेकर आओ यह चीज है अगर मैं आप से पुछू के आप तीन लोग थे आप दोस्ते बहुत अच्छे दोस्ते कई बारी जिनों कॉंफिक्ट ऑफ इंटरस्ट रहते हैं कई इशू आते हैं कई बारी कोई बहस हो जाती है फ्रेंड्शिप स्टेक पर आजाती है उस चीज को आपने कैसे टैकल करा विद्या बहुत ही इंटरस्टिंग क्वेशन है क्योंकि जब लोग जब कोई एक ही बंदा होता है एक ही ओपीनियन रहती है दो बंदे रहते हैं दो डिफरेंट ओपीनियन होने के चांसे से और जैसे लोग बढ़ेंगे that can happen okay बट जैसे मैंने इनिशली ही क्लियर किया है कि हमें बहुत ज़ली रेलेइज हो गया कि हमें करना क्या है तो वो हमारे सेलफिश के आगे था like when you say कि मुझे मनी कमाना है मुझे शारी करना है मुझे घर घर चाहिए यह तुमारे सेलफ इंटरेस वारी हमेशा वही रहता था कि हमारे जो भी decision है at the end is it helping I mean are you on a positive side or a negative side हमारे decision उनकी favor में है उनके against है you know so likewise वो हमेशा हमारा end question रहता था कि you know let's ask that question to our friends see where we stand and so easily resolve हो जाता second thing कि हमारे thoughts में पहले सी clarity थी कि हमें क्या करना है तो जैसे you start we started this station saying okay we were doing different jobs and how come you know वो छोड़के इसमें तो जब हम job कर रहे थे मतलब NID के time पे ही we had this idea very clear कि हमें कुछ तो करना है वो कुछ तो different नहीं था उस time पे it was just you know thought तुमारे behind चल रहे तुमारे mind में चल रहे तो जब संतोष मुंबाइ में एक electric wheelchair के लिए काम कर रहा था में और नप्पूल जब रिल्वेड इसंटर के लिए में काम कर रहे था it was always you know behind our mind so उस time से लेके वो चल रहा था so we are talking with each other we are interacting with each other and then we came to we like naturally or organically we came to this thought okay हमें साथ में आके शुरू करना चाहिए यह particular choose and इसलिए बहुत you know it's not like कि हां ऐसे कुछ करने let's start together ऐसा नहीं हुआ है इतना suddenly नहीं हुआ है यह बहुत ही progressively हुआ आप उस plan पे stick रहे आपके गोल्स सेम थे या या जो आपके thoughts में clarity होती है आपके आपके ऊपर रहती है तो और जादा आसानी हो जाती है तुम्हें किसी भी चीज का हल निकालने के लिए और एक चीज यह है कि हम तीनों क्या करते है कि अगर कोई problem आती है जो कि you know conflict of interest बग रहे हैं हम तीनों साथ में बैठके शान्ती से सोचते है और कि कोई भी topic हो उसमें तुम्हें यह नहीं देखना है कि मैं कितना true हूं मैं कि दूसरा कितना false है या फिर मेरा ego है या फिर मुझे कुछ प्रू करना ऐसा नहीं है जब हम brainstorm करें इस वेरी open यह discussion कहीं पर भी जा सकते हैं तो या that helps us a lot यह मैं golden rule मानने तहूं partnership का कि अगर आपको अपने aim को अपनी दोस्ती और अपने conflict से उपर रखना चाहिए अपने aim को बहुत अच्छा ऐसे भी thoughts work करते हैं बहुत सी चीज़ें सीखने को मिली अगर मैं last question पुछूँ आपसे दोनों से ही शू तो निकाल लिया सोच लिया farmer है farmers mostly villages में होते हैं और जो shoes है mostly जो बड़े-बड़े brands हैं कई वी कोई भी शू लाँच होता है इंडिया में वह mostly target होता है e-commerce पे लाँच होता है या फिर वो malls में launch होता है malls में stores होते हैं उनके वहां पे बीगता है तो पहला question तो यह है कि आप वहां तक फार्मर्स तक shoes को पहुंचा होगे कैसे और दूसरा question यह कि price कह रखोगे तो यह true है कि farmers को reach करना या इतना straightforward नहीं है बिकोज जैसे आप देखोगे distribution channels इतने well developed नहीं है इंडिया में एंड फार्म में तिंग विद्विलेजिस क्या है काफी distributed रहते वाइड एरियास में ठीक है तो फर्स तिंग हम लोग ने actively try किया है actively करते रहेंगे कि middleman जितना कम हो सके उतना रहे हमारे farm food supply chain में बिकोज जैसे ही जितने middleman add होते जाएंगे उतनी हमारी प्राइज शू की costing बढ़ जाएगी दूसरी चीज़ हम लोग जो solution मिला है इसमें वो भी हमारे field research से ही मिला है यह पहली product नहीं है जो की farmer targeted है और जो market हो रही है पूरे इंडिया में there are a lot of products but they are not shoes per se let us say fertilizers है pesticides है farming equipment है इसके लिए actually there are dedicated channels तो हमारा शायद first footwear होगा जो की इस channel से push होगी so इसके लिए हम लोग क्या कर रहे है first is we are collaborating with FPO's FPO stands for farmer produce organizations basically it's like around 100-200 farmers or more than that they coming together and forming an organization so हम लोग directly उनको target कर रहे and we'll try to उसमें advantage क्या है एक हमें targeted marketing मिल जाएगी तूसरी हम लोग bulk में बेच पाएंगे right second thing चीज जो हम लोग कर रहे है हर village या district में farm input के लिए shops रहते हैं all farmers go there to buy pesticides you know fertilizers fertilizers हम लोग वहां पर हमारा शूफ फीचर करेंगे जो कि प्रॉली one of the first kind of footwear होगा जो कि वहां पर feature होगी बहुत interesting जो हमें last few months में मिला है कि actually e-commerce से लोग खरीद रहे हैं हमने यह देखा कि काफी अभी awareness बढ़गी है प्रॉली कोविड की वेज़े से भी अभी हमारे 95% of our sales are from rural India which is very fascinating for us so yes these three बहुत अच्छी सोच है इस brand के पिछे इस start-up के पिछे earthen tunes मैं इस चीज़ को कह सकता हूं कि आने वाले समय में एक brand जरूर उबर कर आएगा जो सोच है जो strategy है वो सुनकर बहुत मज़ा आया हमारी audience को इस से बहुत अच्छा बहुत मज़ा आया अगर मैं एक last चीज़ पूछ हूं आप दोनों का earthen tunes के लिए future goals के future दस साल बात कहां देखते हो company right so हम लोग इसी space पे रहना चाहते हैं जो what we are calling as meat-based design हम earthen tunes को इस tagline से बुला रहे है कि we are a social enterprise for India यह जो for India वाली बात बहुत important है हमारे लिए क्योंकि India is the place where there are a lot of opportunities problems नहीं हम लोग उसको opportunities बोलते हैं every problem is an opportunity for us to do an intervention तो India has lot of them and we want to be at a place where people we are हमें तो 100% confidence है कि we will always come up with ideas which are new हम बस यह मुकाम पर पहुंचे कि लोग more people start joining us in this vision अभी मैं जब बात करता हूं शायर it is changing every day there are a lot of people who understand what we are doing let us say two years ago no one even really cared right अभी कुछ लोग audience है hopefully हम लोग इस level पर पहुंचे कि lot of people actually come and join us in in this large cause let us say मैं tomorrow or let us say 10 years के वाल I say कि I am going to make something for farmers people should come and you know join the cause that is where we want to be so that we can inspire people what a true entrepreneur you guys are thank you so much guys thank you so much for joining in today बहुत मजा आया बहुत सीखने को मिली आपकी स्टोरी से काफी नए लोग inspire हों और कुछ न कुछ सोच लिगा है ताकि वो भी you know humanity में कुछ सर्फ कर पाएं nation को सर्फ कर पाएं अपने स्चार्ट अइडिया से thank you so much to the audience for tuning in today आपने हमारा पुरा पॉड़कास सुना अगर आपको अच्छा लगा पॉड़कास तो प्लीज लाइक और कुमेंट करना मत भूलना और प्लीज सब्सक्राइब टॉर चैनल फॉर मोर सच कॉंटेंट ऐसे ही स्टार्ट अप स्टोरी लाते रहेंगे thank you so much guys for joining in thank you Santosh and thank you Vidya sir thanks a lot